तो दोस्तो अब तक की सबसे बड़ी खबर आ रही है उत्तर कोरिया से आप सब तो बिजी होंगे रशिया और योक्रेन की खबरों को सुनने में लेकिन उत्तर कोरिया भी कम नहीं है साउथ कोरिया को पटकनी देने में हाली में अमेरिका और साउथ कोरिया की ड्रिल चल रही है और ये मिल्टरी ड्रिल दोस्तो कोई छोटी मोटी ड्रिल नहीं है इस ड्रिल के अंदर 240 एरक्राफ्ट 1600 से जादा बार उडान भरने वाले हैं अमेरिका साउथ कोरिया के साथ मिल कर ना सिरफ चीन को संदेश दे रहा बलकि उत्तर कोरिया को भी संदेश दे रहा है कि कल को अगर रशिया के साथ अमेरिका की अनबन हो जाती है उत्तर कोरिया और चाइना देख लें कि उनके साथ हम क्या हाल करने वाले हैं दोस्तों इस drill के अंदर 240 aircraft उड़ रहे हैं पर उत्तर Korea भी दवने के mood में नहीं है। उत्तर Korea ने भी बता दिया है कि वो किसी खेत की मूली की तरह नहीं है कि जब मरजी उखाड के फैक दो। ये जब drill चल रही थी तो उत्तर Korea ने भी अपने 180 fighter jet South Korea की border की तरफ उड़ाना शु ताकि उत्तर Korea को संदेश दिया जाए। फिर South Korea ने 180 के जवाब में अपने 80 fighter jet भेजे ताकि उत्तर Korea को ये दिखाया जाए कि हमारे पास F-35 भी है। तो इसके बाद भी दोस्तों जो दबाव है वो कम नहीं हो रहा था। तो South Korea ने अमेरिका को कहा कि उत्तर Korea का तो कुछ दोस्तों उत्तर Korea ने भी अब तक 23 मिसाइले दाग दी हैं South Korea की तरफ और ये South Korea में ना गिर कर South Korea C में गिरी हैं। और ये एक डेमो है कि किस तरीके की ये एक गर्मा गर्मी हो रही है उत्तर Korea और South Korea के बीच। दोस्तों अमेरिका ने अपना bomber भेज दिया F-35 भी भेज दिया लेकिन फिर भी उत्तर Korea दबने के mood में नहीं लग रहा है। और ये तना तनी दिखा रही है कि आने वाले समय में कुछ तो बड़ा होने वाला है। और यही कारण है जो रशिया के साथ वाले देश हैं उनकी हवा टाइट करने में लगे हुए हैं ये अमेरिका वाले। तो दोस्तों आप क्या कहना चाओगे इस बारे में कमेंट करके जरूर बताईएगा तो खेर मिलते हैं ऐसी ही किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए पीस आउट।